अस्सलाम वालेकुम। तो मेरा बेटा अभी हमें बात करनी है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ sound, sound की खूबियों में अगले जो टॉपिक है वो है जी इंटेंसिटी ऑफ sound. ये टॉपिक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा कंसेप्चुअल भी है, तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा। इंटेंसिटी ऑफ sound, sound की शिद्दत। अब बेटा सबसे पहले मैं लिखता हूं इसकी definition, sound energy passing per second through a unit area when area is held perpendicular to the direction of the propagation of wave. कुछ समझ नहीं आएगी जब तक बताऊंगा नहीं। जैसे कि मैं धूप की शिद्दत की बात करूं, लाइट इंटेंसिटी की, जितनी धूप किसी एरिया पे पड़ेगी ज़ाहिर सी बात है उसमें उसकी शिद्दत उतनी ही ज़्यादा होगी। इसी तरह जितनी sound एनर्जी, वो लाइट एनर्जी थी, जितनी sound एनर्जी किसी एरिया में जितने टाइम में पास होगी, जैसे मैं ये बात करूं कि ये मेरे पास कोई एरिया स्पेसिफिक, उसमें से ये sound वेव्स जितनी ज़्यादा इसमें से पास होंगी, sound energy passing per second through a unit area, कोई भी एरिया, यूनिट एरिया इसलिए लेते हैं हम हमेशा जब भी किसी भी चीज़ को डिफाइन करना चाहें तो वन वन लेते हैं, जैसे वन न्यूटन को डिफाइन करने के लिए वन मीटर डिस्टेंस वगैरह वगैरह। इसी तरह sound energy passing per second, sound energy कितनी देर में, कितने सेकंड में, एक सेकंड में कितनी sound एनर्जी पास हो रही है through a specific area when the area is held, जब इस एरिया को रखा जाता है perpendicular to the direction of the propagation of the sound waves, ये प्रोपेगेट कर रही है sound इस डायरेक्शन में, इनके पाथ में अगर मैं इसको परपेंडिकुलर रखूंगा तो ही मैक्सिमम sound वेव्स इसमें से पास होंगी। अगर भाई इसके पैरेलल कर दूं तो sound इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, जीरो, क्योंकि number of sound waves passing per second through a unit area when the area is held perpendicular to the direction of the propagation of the sound waves is called the intensity of sound. इसको हम इंटेंसिटी ऑफ sound का नाम देते हैं। मेरा बेटा इसका जो यूनिट होता है वो वॉट पर मीटर स्क्वायर होता है। अब बहुत से लोग यहाँ से कंफ्यूज होते हैं कि भैया वॉट पर मीटर स्क्वायर इसका यूनिट कैसे आ गया, क्योंकि अभी ऊपर आपने क्या बात की है, एनर्जी पर सेकंड, एनर्जी पर सेकेंड। एनर्जी को टाइम भी डिवाइड किया, passing through a unit area, पर एरिया भी नीचे आ गया, तो एरिया का यूनिट तो आ गया मेरा बेटा metre square. Energy divided by second, आप पावर का यूनिट याद करें, ऊपर वर्क नीचे टाइम, ऊपर एनर्जी नीचे टाइम था, तो यहाँ पे वॉट आ सकता है फिर, तो क्या बन गया मेरा बेटा इसका यूनिट what पर मीटर स्क्वायर या फिर वॉट पर मीटर स्क्वायर। सो ये सिर्फ आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बताया था कि इसका यूनिट what पर मीटर स्क्वायर क्या आता है। तो ये चीज़ अब क्लियर हो जानी चाहिए कि नंबर ऑफ sound वेव्स जितनी पास होंगी थ्रू स्पेसिफिक यूनिट एरिया, उसकी इंटेंसिटी उतनी ही ज़्यादा होगी, और वो कब ज़्यादा होगी। अब इससे नेक्स्ट टॉपिक में हम दो चीज़ों के दरमियान, एक ऐसी आवाज़ जिसकी sound इंटेंसिटी हमें पता है और एक ऐसी जिसकी नहीं पता, इन दोनों में जो फ़र्क है, इन दोनों में कितना डिफरेंस है, क्या लेवल आता है, उसको देखने के लिए नेक्स्ट टॉपिक में बात करेंगे। अगले वाला जो टॉपिक है वो बोर्ड के पेपर में लॉन्ग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अपना बहुत सारा सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।